तो आखिर किन वजहों से भारतीय टीम को मिली साउथ अफ्रीकाई टीम के हाथों करारी शिकस्त, आइए जानते हैं इस video में। तो नमस्कार, मैं विशाल गुप्ता, आप देख रहे हैं news47media। तो जहां टेस्ट और टी ट्वेंटी आई की कप्तानी छोड़ने और ODI में कप्तानी छीनने के बाद विराट कोहली बतौर खिलाड़ी नजर आए, तो वहीं पहली बार ODI में कप्तानी की कमान संभालते हुए नजर आए केएल राहुल, जहां उन्हें पहले ही मैच में हार का सामना करना पड़ा। साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। ओपनिंग ओपनिंग पार्टनरशिप तो कुछ खास नहीं रही, जहाँ पे इंडियन बॉलर्स और इंडियन फील्डिंग तो काफ़ी ज़बरदस्त रही और शुरुआती झटके दिए। शुरुआत में लग रहा था कि हाँ, इंडियन टीम एक अच्छे स्कोर पे साउथ अफ्रीका को रोक देगी और अच्छा खासा चेज़ कर लेगी, मगर उसी दौरान बीच में आए साउथ अफ्रीका के कप्तान टेम्बा बवुमा, जिन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली और शतक जड़ा। उन्हीं का साथ दिया राइवी वेंदर हुसैन ने, जिन्होंने 126 रन बनाए मात्र छियानवे गेंदों में और पूरी गेम का पासा ही पलट दिया। दोनों ने मिलकर 200 रन की साझेदारी रची और अपनी टीम को एक विजय टोटल तक ले गए, जो कि दो सौ छियानवे रन उन्होंने बनाए चार विकेट के नुकसान पे। जहां भारतीय गेंदबाजी तो बिल्कुल साधारण सी लगी और कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाई, जहां पे विकेट जसप्रीत बुमराह को ही दो मिले, युजवेंद्र चहल और रविचंद्रन अश्विन, जो कि अपना कई साल बाद पहला ODI मैच खेल रहे थे रंगीन कपड़ों में, वो भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए और एक विकेट उनको भी मिला। तो साथ ही भुवनेश्वर कुमार और शार्दुल ठाकुर भी कुछ खास बॉलिंग से प्रदर्शन नहीं कर पाए। अब भारतीय टीम के सामने था दो सौ छियानवे रन का लक्ष्य और दूसरी तरफ थी साउथ अफ्रीका की गेंदबाजी, जिसमें रबाडा नहीं थे, जो कि भारतीय टीम के लिए एक बहुत ही अच्छी बात थी कि एक खास प्लेयर उनकी तरफ नहीं है। अब भारतीय टीम के ओपनर्स आते हैं, जहां पे हमें कमबैक करते दिखाई देते हैं Shikhar Dhawan और दूसरी तरफ थे कप्तान केएल राहुल। देखिए, राहुल का बल्ला नहीं चल पाता है और जल्दी ही केएल राहुल का विकेट गिर जाता है। उसके बाद बैटिंग करने आते हैं विराट कोहली, जो शानदार साझेदारी रचते हैं Shikhar Dhawan के साथ और 132 रन तक विराट कोहली और Shikhar Dhawan बैटिंग करते हैं और शतक की साझेदारी लगाते हैं। मगर उसके बाद जैसे ही Shikhar Dhawan उनासी रन के स्कोर पर आउट होते हैं और इक्यावन रन के स्कोर पर आउट होते हैं विराट कोहली, उसके बाद हमारा मिडल ऑर्डर जल्दी से कोलैप्स कर जाता है। तो कोलैप्स होने के बाद सबकी नज़रें एक बार फिर से ऋषभ पंत पे थी कि हाँ, ऋषभ पंत फिर से एक बार भारतीय टीम के लिए मैच जिताएंगे, तो वो भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए और साथ ही में श्रेयस अय्यर भी कुछ खास प्रदर्शन इस मैच में नहीं कर पाए। वेंकटेश्वर अय्यर जो कि युवा हैं अभी, उनसे भी कुछ खास उम्मीद नहीं थी टीम को, वो भी जल्दी ही आउट हो गए। जहाँ पे हमने देखा कि शार्दुल ठाकुर, जिन्होंने अंत तक बल्लेबाजी के 50 रन बनाए और साथ ही में 14 रन बनाए जसप्रीत बुमराह ने, जिनसे कोई टीम ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि हाँ वो मैच जिता पाएंगे, फिर भी उन्होंने अच्छी लड़ाई लड़ी और अंत तक टीम को ले गए और फिर 31 रन से भारतीय टीम की इस मैच में हार हुई। जहां पे लग रहा था कि हाँ दो सौ छियानवे रन भारतीय टीम चेज़ कर लेगी, क्योंकि उनके पास चेज़ मास्टर विराट कोहली थे, मगर उस मैच में उनका बल्ला कुछ ज़्यादा नहीं बोल पाया और इक्यावन रन पे ही रुक गया। यही कुछ खास वजह थी जिसकी वजह से भारतीय टीम इस मैच में नहीं जीत पाई। पर हम उम्मीद करते हैं कि आगे अगले दोनों मैच में भारतीय टीम कमबैक करेगी और सीरीज जीतेगी। देश दुनिया की बड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहे news47media और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।